Hello friends, welcome to food junction. ये देखिए फ्रेंड्स, जैसे कॉर्न हम बाज़ार में खाते हैं ना, मॉल वाले कुछ चीज़ी होते हैं, कुछ मसालेदार होते हैं। तो आज हम वही रेसिपी घर पर बनाएँगे और 10 मिनट में आपकी ये तीनों रेसिपी बनकर तैयार हो जाएँगी, बिल्कुल कम मेहनत के साथ। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। इस रेसिपी के लिए यहाँ हम फ्रोज़न कॉर्न का यूज़ कर रहे हैं और हम तीन डिफरेंट तरीके के फ्लेवर्स बनाएँगे, तो इसलिए हम तीन कप फ्रोज़न कॉर्न ले लेंगे। आप कोई से भी फ्रोज़न कॉर्न ले सकते हैं जो भी आपके पास अवेलेबल हो। अब हम इन कॉर्न में आधा कप पानी डालेंगे और इनको गैस पर स्टीम करने के लिए रख देंगे। हम इन्हें ज़्यादा स्टीम नहीं करेंगे, सिर्फ हमें तीन से चार मिनट इनको स्टीम करना है। देखिए कॉर्न अच्छे से स्टीम हो गए हैं और अब हम इनको फर्स्ट रेसिपी के लिए बोल में निकाल लेते हैं। बाकी के कॉर्न को हम ढककर रख देंगे ताकि वो ठंडे ना हो। तो चलिए अपनी फर्स्ट रेसिपी तैयार करते हैं, जो कि है क्लासिक बटर स्वीट कॉर्न। इसके लिए हमें चाहिए थोड़ा सा बटर, जो कि रूम टेम्परेचर पर ना हो। अब इसमें जाएगा थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी काली मिर्च। ये सिंपल फ्लेवर बहुत ही अच्छा टेस्ट देते हैं। और बस इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमारे क्लासिक बटर स्वीट कॉर्न तैयार हैं। देखिए कितनी जल्दी हमारे कॉर्न बनकर तैयार हो गए हैं। चलिए अब बनाते हैं अपनी दूसरी रेसिपी। इसके लिए फिर से हम एक बोल में कॉर्न निकाल लेते हैं। इसमें जाएगा नमक, butter, grated cheese, chilli flakes और ऑरिगेनो। बस इन सभी चीज़ों को हमें आपस में अच्छे से मिक्स करना है ताकि हमने जो बटर डाला है और चीज़ यूज़ करा है वो मेल्ट हो जाए। और बस हमारी दूसरी रेसिपी बनकर एकदम तैयार है। चलिए बनाते हैं अपनी थर्ड रेसिपी। इसके लिए हमने फिर से कॉर्न ले लिए हैं। इसमें डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया, थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी लाल मिर्च क्योंकि ये हम चटपटे से बना रहे हैं, और थोड़ा सा इसमें हम डालेंगे लेमन। लास्ट में हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा बटर। बटर कॉर्न को बहुत अच्छा फ्लेवर देता है क्योंकि कॉर्न जो होते हैं वो स्टीम्ड होते हैं, बटर हमारा फ्रिज का होता है, तो दोनों आपस में मिलकर बहुत अच्छा फ्लेवर देते हैं। और देखिए हमारे लेमन मसाला स्वीट कॉर्न भी बनकर एकदम तैयार हैं। इन्हें बनाना बहुत ही आसान है और आप 10 मिनट में तीन तरीके के स्वीट कॉर्न घर पर आसानी से बना सकते हैं। आप भी रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा।
और मुझे कमेंट कर कर बताइएगा कि तीनों में आपको सबसे अच्छी रेसिपी कौन सी लगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and thank you for watching.